दोस्तों हाजना एक होर वीडियो रिपोर्ट लाके चैनल रितेश लखी अनप्लाग दी आज दी इस रिपोर्ट रही मैं अपनी सीरीज हिट लिस नू ही अग्गे तो रहाँगा ते आज मैं पंजाब दे विच 1981 ते 84 दे विच होई यां दो वक वक कटनामा वार्दाता हत्यामा दा जिकर करांगा ए दो हत्यामा पंजाब दे सब तो बड़े पत्रकारी देना जुड़े होए कराने दे दो मुख जड़े मेंबर सन उनना नू टार्गेट कार दिया सन एक लाला जगत नरायन जिना नू 9 सितंबर 1981 नू गोली मारती जान दी है ते उस्तो बाद तिन साल बाद उनना दे जड़े बेटे सपुत्तर होंदे ने रमेश चंदर चोपडा उनना नू जलंदर दे भी 1984 मई 12 नू गोली मारी जान दी है एदोवा हत्यामा दे पिछे जड़े पंजाब दे खाड कु जथे बंदियां होंदियां ने संथ जन्रेल सिंख पिंडरावाला होना दे समर्थक जड़े होंदे ने या ओ लोग जो की दशमेश रेजिमेंट दे ना उत्ते अपनी गतिविदियां कर रहे होंदे ने ओना द तकरीबन 16 लोग का दी मौत होंदी है एक बहुत बड़ी कटना होंदी है ते इस कटना दे विचिक मेन विटनस चश्मदीद रूप इच लाला जगत नरायन वलो दित्ती जानवाली गवाही और सबब बने जिस कारण लाला जगत नरायन दी दुश्मनी जड़ी सी कई ऐसे पंजाबी पाशा दे उटे अधारितिक सूबे दी या फिर अनंदपुर साफ वर गे जड़े मते या रेजलूशन दे जड़ियां मंगा पंजाब नू खुद मुक्तियारी दें दे उस सारे जड़े कॉंसेप्ट सन उना दा विरोध किता जा रहा सी कौमियत राष्ट्रिय जनल सिंग्रणावाला परमुक्सन हलाते आ चुके सन वी लाला जगत अराएन ते सं जनल सिंग्रणावाला होना वलनू एक दूसरे होते सिद्धे शबदी हमले बोले जाने शुरू कारते गए सं एही वो दौर सी जड़ों की लाला जगत नारायन ता पिशोकर्द अपनी अखबार दे कॉलम्स दे विच लाला जगत नरायन होना वलनों लिखे जानवाले तिखे एडिटोरियल्स दे जड़े कॉलम्स या आर्टिकल होया कारते सन इक बड़ा वड़ा कारण बने जिस कारण कुड़तन दे उना दे प्रती जड़ी नफरत सी ओ लगातार वद दी गई सी ओस हेड कॉंस्टेबल नू भी उना ने अपनी हत्या जिस दिन 9 सितंबर 1981 नू नू मारया जानदा है उस तो एक दिन पहला वापस कारता सी या उनू कहता सी भी तू ना आया कर तेरी हले मैनू लोड नहीं है सो 9 सितंबर 1981 दी कटना ते उते साब तो पहला नजर पाने है उस तो बाद मैं रमेश चंदर जड़े चोपड़ा उना दे बेटे सी उना दी हत्या दी गाल करांगा 9 सितंबर 1981 दी लाला जगत नारायन पट्याला दे विच एक आई डोनेशन कैम्प विच हिस्सा लेनने जान देने सवेरे ओ तकरीबन 10 वजे अपनी ग्रे रंग दी फियट गड़ी दे विच अपने ड्राइवर सोमनाथ देना लिकल देने इस मौके उना देनाल उना दा ओ हैड कॉंस्टेबल गानमेन नहीं हुंदा जिसनों की उना ने एक दिन पहला ही फ्री कारता हुंदा है लाला जगर नरायन पटेला दी इस फंक्शन दे विच्चो हिस्सा लैंड तो बाद शामी तकरीबन 6 वजे दे आसपास लुद्याना तो क्रॉस कार देने लुद्याना चुंगी तो तकरीबन 2 किलो मिटर दूर लुद्याना जलंदर हाईवी दे उते उना नू अंधाजा नहीं हुनता कि उना दे पिछे एक बुलिट दे उते तिन नोजवान सवार हैगे ने तिन खाड़कू रादर इना नू कांगे जो की सवार हुन देने ते इना दा निशाना लाला जगर नरायन हुनता है इना वी चो दो जड़े khaड को हों देने उना दे हथा दे विच पॉआंट पंताली ते पॉआंट बती बोर दे पिस्तौल रिवॉलवर हों देने तो एफ बुलिट मोटर साइकल इना नो टेल कर रहा हों दा है पिछा कर रहा हों दा है लुद्याना दी चुंकि टापने ही इस बुलट उते सवार नौजवान अपनी रफ़तार वडालन देने अपने मोटर साइकल नू कार दे पैरलल लगालन देने ते उस तो बाद गोलियां चलानदा सलसला शुरू होंदा है हलांकि एजनी गोलियां हिट नहीं कर दी है गोलियां गड्डी धे वाज़ दिया ने विंडो पेंस धे वाज़ दिया ने लेकिन एस विच नानदा लाला जगात नरायन नो कोई नुकसान होंदा है तिनाही 110 ड्राइबर सोमनाथ नू सो गड़ी दी रफतार ड्राइवर होर बतानता है इस दोरान सामने एक बस जड़ी होंदी है ओख खराब हो चुकी होंदी है जिस कारण की सड़क रुकी होंदी है ब्रेक लगान तो बाद सोमनाथ जड़ा ड्राइवर होंदा है इस गड़ी नू पैक करन दी कोशिश करता है जिस दोरान बुलिट मोटर साइकल थोड़ा अगे जा चुका होंदा है लाला जगत नरा इंदी गड़ी नूँ बैक होंदिया होंदा है वेक के इतिन्नों मोटर साइकल सवारा आ दे विच्छों दो स्वरन सिंग अते दलबीर सिंग मोटर साइकल तो उतर के उस गड़ी दे नेड़े पहुंचके हमला करन दा यतन करते ने लेकिन इस दोरान गड़ी बैक हो चुकी होंदी है इस तो बाद जड़ा मोटर साइकल सवार जिसने मोटर साइकल नूँ स्टार्ट पोजीशन दे विच रख्या होंदा है इस दा इंजन जड़ा है ओन होंदा है उसनों दोबारा तोरता है मोड़ता है ति जिस तो बाद की गड़ी नू कुछ ही गजान दी दूरी ते जाके अग्यों रोक लाए जान दा है इस तो बाद जड़े हमलावर होंदे ने उनना बलनों गोलिया लगातार चलाओं जान दियान है दसा है जान दा भी बहुत सी चलियाensor गोलियां पॉइंट 55 बोर ते पॉइंट 22 बोर ते विच्चों तिन गोलियां जड़ीं होंदियांने ओ लाला जगत नार्याए न्नों हिट कर दिया ने उनाने शरीर दे अलाग अलाग हिस्सियां दे उत्ते जिना दे विच उना दे बाजुआ ते उना दी जड़ी सजे पासे दीछाती हूं दिये उस दे उतले पास्यों दी गोलियां अंदरों पार हुंदियाने जिस तो बाद लाला जगत नरायन अपनी पिछली यानि की गड़ी दी बैक सीट उतते ही गिर जान देने ते मौके ते ही उनादी मौत हो जान दी है इक गोली जड़ी है उनादे ड्राइवर सोमनाथ नो भी लगी हुंदिया लेकिन सोमनाथ है वो इस कटना दे विच जूदा बाच निकल दा है जिस तो बाद की हमलावरा वल्लों उस मौके तो पजण दिया कोशिया हुंदियाने इस मौके ते हमलावरा दा मोटर साइकल है व वो दुबारा स्टार्ट नहीं हुंदा ए बुलेट मोटर साइकल दुबारा स्टार्ट ना हुंदे हुआ है वेक के नचत्तर सिंग थोड़ा परेशान हुंदा है सोरं सिंग ते दलबीर सिंग अपनी पिस्तॉला लेके खेता विच बढ़ जान देने गुलियां चलान दे ह वे ओ पज़न दे विच काम्याब हो जान देने लेकिन नचत्तर सिंग काफी सामा तक मोटर साइकल स्टार्ट करन दी कोशिश करदा है होया इस दौराने हुंदा है कि जलंदर आले पास से हो साइकला दे हुटते दो पंजाब पुलस दे मुलाजम आरे हुंदेने इना पुशिश कारदा वी ओ वी मौका है वारदार तो पाज निकले जिस दौरान क्योंकि उत्थे जड़ी सड़क है बनरी हुंदी है उत्थे हुंदे समय नचत्तर सिंग दा पैर तलक जान दा है ओ गिर जान दा है जिस दौरान A.S.I. मुक्तियार सिंग वलनों उशनू कर ला जान दा है रुमेश चंदर ओना दे नाल हुंदे ने एक बहुत वड़ी वारदात हो चुकी हुंदी है इस कटना दे हुंदा समात शाम तकरीबन 6 वजे दस्या जान दा है छे तो सबाचे दे दरम्यान एक गोली बारी होई हुंदी है इस तो बाद ऐसे मुक्तियार स सिंग अपने साथी कॉंस्टेबल रुमेश चंदर देनाल मिलके लाला जगत नरायन अते फटर ओना दे ड्राइवर सोमनात नू क्रिस्चन मेडिकल कॉलेज लुद्याना दे विच पचान देने जित्थे उना दा उपचार किता जान दा है लाला जगत नरायन ब्रॉट डे अते ब्रॉट गत देने पंजाब दे अग्साब का कैबिनेट मिनिस्टर रहे हुंदे ने थे पंजाब दे सब तो वड़े अखवार आथे मीडिया कराने दे मालक हुंदे ने तो एक जड़ी खबर है इस दा एक बहुत वड़ डार येक्शन होना हुनदा है प्रतिकरम होना हुनदा है जो हुनदा भी है क्योंकि पेला भी मैं रिपोर्टा में जिकर किता है विए अगले दिन लाला जगत नरायन दा जदो अंतिब सस्कार हुनदा है उस मौके तकरीबन असी हजार तो वद लोकां दा जड़ा काट सी और जलंदर विच वेखनों मिलता है ते एस मौके ते आनवाले कुछ दिना दे विच जड़ा फिरकूत तना है जलंदर ते आसपास दे इलाकें दे विच बहुत ज़ादा वेखनों मिलता है लाला जगत नरायन दी एस तरीके गालकरन वाला सब तो मजबूत बुलारा मानदा होंदा है उनना लेक बहुत बड़ा सेटबैक होंदा है इस तो बाद आनवाले कुछ दिना दे दौरान पंजाबी कुछ रसालिया दे जड़े दफ्तर होंदे ने उननों भी टार्गेट किता जानता है निशाना बनाया जा क्योंकि स्वरन सिंग दी जड़ी इंवाल्मेंट होंदी है इस सत्याकान दे बिच बेशक शुरुआती दौर दे और चीजां सामने नहीं आया होंदी है लेकिन नचचतर सिंग वलों जदों वो सारे ना ले जानता है स्वरन सिंग दा ना ले जानता है दल्बीग दा ना ल लाला जगत माराएंदी जड़ी हत्या सी और एक बहुत अहम टर्निंग पॉइंट सी तो कि पंजाब दे हलाद जड़े सी ओन लगातार विगड रे सन लेकिन ओना लगातार विगड रे हलाता नुहोर विगाडन दे पक्खों इस कटना ने एक बहुत बढ़ा जड़ा सी रोल प्ले किता उस तो बाद उस तो नो पता ही है वी सितंबर तो बाद संध जन्रेल तो रिखा किता गया उस तो पहला गैनी जयल सिंग होना वोलो पारलेमेंट दे बिचे स्टेटमेंट दे ती गई सी लाला जगत नरायन दी हत्या दे केस दे वीच इस हिट दे केस दे विच संध में ड्रावाले होना दा कोई रोल नहीं है तो clean sheet संध में ड्रावाला होना न नचत्तर सिंग तो इलावा स्वरन सिंग अते दल्बीर सिंग नू इस केश दे विच सजामा नहीं हो पाईया, उना दे खिलाफ लोड़ें दे जड़े सबूत सी और नहीं जुट पाया सी, क्योंकि मौके वारदात तो नचत्तर सिंग नू ऐसे ही मुक्तियार सिंग ने केश दे विच उस तरीक के दिया सजामा नहीं हो पाईया, उना दे खिलाफ ए हत्यादा केश थापत नहीं हो पाया थे उना नू अधालतावलों बरी किता गया, नचत्तर सिंग दा बैक्गराउंड, कॉमरेड बैक्गराउंड सी, नेक्सलाइट मूवमेंट दे नाल ओ जिर्चुकना शुरू कर रही सी, उस दिन आल रिलेट नहीं किता जा सकया, यही कारण सी भी संजरनेल सिंग पिंडरावाला होना नू भी एक क्लीन चिट इस केश दे विच बिली, लेकिन टाई तिन साल बाद एक तरीकी दी रैपिटेशन होई थे इसी कराने दे, यानि कि हाथ पूरी दी पूरी वागडौर ते कमान भी इस पूरे हिंद चमाचार सनू, पंजाब केसरी जग बाणी दी आचुकी सी, उना भूलो लगातार अपने पिता लाला जगत नरायन दे ही नक्षे कदम ते तुर्दया होया, अपनी अखबार दे, कॉलमा दे, एडिटोरिय यानि की साका निला तारा तो ठीक एक महीना पहला, बारा महीन नू रमेश चंतर चोपडा नू भी टारगेट कार ले गया सी, इस वक्त तक थो नू याद होएगा, मैं पहली भी रिपोर्ट्स भी जिकर कार चुका है भी, 18 मार्च 1984 दे आसपास All India Six Student Federation उत्ते बैन लगाता गया सी, पारसरकार वलों, इंद्रागांधी गवर्मेंट वलों बैन लगाया जानदा है, इस दा स्वागत कुछ लीडरां वलों किता जानदा है, कई जमातना ते जथे बंदियां वलों किता जानदा है, जिना बिच हरबंस सिंग जरा मंचंदा हुनदा है, DSGMC दे मेंबर जड़ांधी गरूप हुनदा है, उस दियां खबरा हुनदियां है, ओ उस बैन दी हमायत करन वालियां हुनदियां ने, इस दे नाल ही लाला जगत नरायन दी लेगेसी दे रूपीच उना दे, जिस नो कहन दे विरासत दे रूपीच जड़ा कामकाज लाके रमेश चंदर चोपड़ा गे तुर रहे हुनदेने, उस दे चाल दे ओ लगातार खाड़कू जथे बंदियां दे टार्गेट ते हुनदेने, ते इस तिथी दे विच फेडरेशन दे उत्ते बैन तो बाद, दशमेश रेजिमेंट ना दी ओ जथे बंदी जिसने तमाम टार्गेट के लि पारण ले गुरिंदर सिंग पोला ना दा एक दशमेश रेजिमेंट ना ही खाड़कू सी, बेसिकले सारे लोग फेडरेशन देना जुड़े होई सन, ओ गया सी गुरिंदर सिंग पोला दे विच वीडियो जड़ा मैं पिछला बनाए से उस तबा जानकारी मिली सी, कि गु गुरिंदर सिंग पोला नहीं रुकिया थे उस ते जाके गोलियां हरबन सिंग मंचंदानू मारियां, जिस तो बाद की वल्टोहा ने भी मारियां, मैं पूरा ला पूरा तुनों एपिसोड दा चुका हाँ, सो गुरिंदर सिंग पोला एक होर हिट ते टारगेट ली तयार होन दा है ते इस पूरे ऑपरेशन दी जोडी कमान इस वक्त होन दी है ओर जेरल लाप सिंग और शुक्खा सपाही दे हाथ विच होन दी है, पहला मैं जिकर जेरल लाप सिंग दा किता है पही वारदातना दे, कॉन्टेक्स दे पिस जोडी आना दी बैंक जोडी ढकैती सो जैनल लाब सिंग, गुरिंदर सिंग पोला, इस तो इलावा गुरु सेवक सिंग बबला नादा एक होर खाड कू अंसर होंदा है, ते इस तो इलावा एक स्वरंजी सिंग नादा शक्स होंदा है, एक चार लोग निशाना बनांदे हैं गेने, मुक तोर ते, जलंदर दे, उस दे विच्चो विच्ट यदों की रमेष चंदर जड़ा चोपड़ा होंदेने, उना दी गड़ी जारी होंदेसे, उना दे नाल, सेक्यूरिटी तेनाद कार ती गई होंदे, क्योंकि लाला जगत नरायन दी हत्त आतो बाद इस परेबार नों काफी उतले दरजे दी सु उन्हां की भूस्वेज, इक भी तरगेटिट गंग्च सरो होँए धिसके दरी कहुँ इने। इक विडाइपी में मारे जाना। अहलान पहला ही किता जगा होंदा है। ओ लड़ी बरकरार हुंदी है। या कोई भी बेदभी करन वाली हैं गलना बाता इना संपादकियां दे विच नहीं हुंदी है। जो की विचारा दे मत पेद यानिकी आइडियोलेजीज या अपनी सोच दे जडे गाप है गेने या उना दे डिफरेंसिस है गेने उना नू चलन नू तयार नहीं। आज असी इस मौडरन युग दे विच गौरी जडे लंकेश पत्रकार सी उना नू मारदे होया वेख्या उना दा जड़ों कतल हुंदा पूरे देश दे विच एक बहुत वड़े पत्दर दी निखेदी इस कठना दी कित्ती जान दी है। समय सुमयाओते जड़ों भी पत्रकार मारे गएने अपने विचारक मत पेदाने चाल दे या जड़ों भी ओ अपनी एक लाइन नू फॉलो कार देने जो उना नू ठीक लागता है ओ लिख देने देश दा कानून, देश दा संबिदान, साड़ी जम्हूरिय, सान नू इस च चंदर चोपड़ा बलनों जड़ियां लेखनियां जो संपाद की लिखे जारे सन, उनने समाज देविच एक पाड़ पान दा काम किता, की फिरकुवाद दा ओज जहर को लिया, जो की बात देविच उनना दी ही मौत दा कारण भी बनेया, सो रुमेश चंदर चोपड़ा द अज ये जड़ी लेखनी हुंदी है, उसनों दबाउट दियां कोशिशां कर दियांने, आज कल दे आदनक यूग दे विच भी असी कई पत्रकारां दे उत्ते हुंदे होए हमले वेख देएं, जदों पत्रकार अपने मानदी काल कर देने, उनना जो ठीक लगता है, उनना लगाता टार्गेट किता जान्दा निशाना बनाया जान्दा है टी मुखालफत सिर्फ विचारां दे मतपेद या फिर उना नू जाहर कारके नहीं किती सगों गोलियां चलाके किती लेकिन पूरा ता पूरा सिलसला सी एथे नहीं रुकिया एथे नहीं सी रुकिया क्योंकि रमेश चंदर चोपडा ते लाला जगत नरायन दी हत्यामा तो कई साल बाद भी इस परिवार दे उत्ते खत्रा मंडराना रहा चोपडा परिवार दे कई मेंबरानों बहुत ही आला दर्जे दी सेक्योरिटी सुरुख्या केरा दिता गया थे 1999 ना वो वक्त आया 1988-1999 जदों की पंजाब देविच खाड़कुवादन एक बार सिर्फ खोर चुकलया सी माइंडलेस किलिंग्स ना जड़ा सिलसला ते दौर सी 89 देविच दोबारा शुरू हुंदा है जिस दोरान पंजाब केसरी अखबार वंडन वाले या फिर हिंद समाचार समूद जिड़नेविए अखबार वंडन वाले हौकरानों निशाना बनाया जाना शुरू हो गया पंजाब दे वीचे बहुती काड़ा दौर सी जिस दौरान लगातार हौकर्स टार्गेट ते सन इस समझा जानदा भी हिंद समाचार दे ही तकरीबन अद्द अरजन तो वाद जेड़े पत्रकारानों निशाना बनाया गया इस तिलावा हौकर्स जेड़े सन उनननों गोलियां मारंदा सिलसला एटी एट एट एटी नाइन दे भी शुरू होया उते सडका रोक चानी जान दे हैं सन तकरीबन तिन तिन चार-चार सव पुलस मुलाजम अदा एक कोडन जड़ा सी केरा पाया जान दा सी मशीन गना लेके लोग तेनात रहन दे सन ओना हलातां दे विचे काफी वड़े खतरे दे वीचे इना हौकर्स नू ए अखबारा देती है जान दिया सन इस तो बादे हौकर कारकार अखबार बंडन जाय कर दे सन जिस दोरान इना दे नाल हत्यार बंद जड़े सुरुख्या गार्ड सैकला दे उत्ते जाय कर दे सन तो पंजाब ने ओ दौर भी बेख्या ज़नों की निशानने ते ओ गरीब हौकर आ रहा सी जिस दा काम अखवारा नों वांड ना सी सो अंदाजा इस चीज तो सैजे ही लगाया जा सकता है भी पंजाब दे बिच दैशर दाइक कहो जहाद दौर सी ओ दौर जिस बिच की गरीब हौकर टारगेट बान रहा सी उननों मारया जा रहा सी खत्रे दे तहत ओ अपनी रोजी रोटी कमांड लई मजबूर सन सेक्योरिट दे बिच उननों कारकर जाके ख़वार बंडनी पहरी सी यह ही दौर सी जदों की हिंद समाचा और समूद इज़ेटी सर्कुलेशन पंजाब दे बिच ओना दे बिच तिन लख तो कटके दो लख रहेगी सी इक लख सर्कुलेशन दा लॉस होय सी जिस तो बाद की सुरुख्या दे इंतजामा दे हेट जदों ख़वारा नों बंडे जान दा सिलसला दोबारा शुरू होया कुछ हाद तक इस सर्कुलेशन दे रिकावरी हो पाई पिंडा दे बिच तिती होर ज़्यादा खराब सी जो इस पूरे दे पूरे अख़वार या इस कराने दे खिलाफ काफी वड़ा जड़ा अटैक सी ओ खाड कु जथे बंदियां वोलनों कई साल बाद लाला जगत नरायन अते रमेश चंदर चोपड़ा दी मौत तो बाद या ना दी हत्यावा तो बाद भी जारी रहा इस तो बाद हला थोड़ ज़े ठीक होए 1992 तो बाद बेंसिंग दी सरकार तो बाद होकरां दे उत्ते या पत्रकारां दे उत्ते खास करके पंजाब केसरी जड़ा समू है उस तो थोड़ी खत्रे दी जड़ी तलवार सी ओहटी अज भी इस परिवार दे जिन्दे भी मेंबर है गिने ओ बहुती कड़ी जड़ी सुरक्या है उसके रेदे बीच है गिने इस परिवार बोलो शहीद परिवार फंड जड़ा की चला है गया सी ओव एक बहुत गर्दी दे दौरदा निशाना बने उना नू रसत इमदाद इती जान दिया जिस विच की कॉंट्रिबूशन जान दिया ने अखबार दे प्लाटफॉर्म तो लखा रुपया करोणा रुपया एक अठा किता जान दा है ते हर साल होन वाले शहीद परिवार समागम दे दौ उसारे परिवार जो कि अतवाद पीडित होने ने कहाई जान देने उना नू एजड़ी इमदाद है उदिती जान दिया जिसकी देश दे मन्ने पर मन्ने सियासतान हर साल चरकत कर देने सो एक कहाणी सी लाला जगत नरायन ते उना दे बेटे रमेश चंदर चोपड़ा दी मौत दी एदो में खुद भी चुने होई नुमाइन दे भी रहने पॉलिटिक्स दे भी रहने लेकिन बतार पत्रकार बतार एक अख़वार समूदे मालक होंदे ना ते निशाने ते रह बेशक उना दे विचारां दे विच्च मैंनू भी कई गलना बातना ठीक नहीं लगियां मैं भी काफी हद तक लाला जगत नरायन दी जडी सोच सी जिस तरीके नल ओ सेंसस नू ट्वीक करवाना चारे सन जिस तरीके नल पंजाबी हिंदुआ या हिंदी नू पंजाबी मा बोली ते तौरते स्थापत करके एक अजे ही तस्वीर देश दिया अलागला कमीशना जो की बनिया जिना दे तहत की रियाओगनेजेशन होनी सी पंजाबी हो ते सामने के अलागला तस्वीर अखंदिया कोशिशां कर रहे सन और कुछ ऐसे कदम सन जो की एक चंगी रोशनी या लोका नो गोडियां मारके उना दा लहू डोलके आपना जिस जुबान नो या उस पाव नो दबा सकते होंदे ता शैद देश दिविच बहुत से रेवल्यूशन जेड़ी करांतिया आईया उन ना आ पांदिया सो एही कारण मन्या जा सकता है कि हत्यारा नो अधार बनाके हिंसा नो अधार बनाके एक अजे ही लड़ाई जिसनू की कुछ मकसद दे कुछ तीच्चे लेके तोर्या गया सी ओकदी वी अपने नतीजे तक नहीं पहुंच पाई ते उस दोरान एक बहुत वड़े अधार बाते कई साके हुंदे होए असी वेखे बहाल एसी लाला जगत नरायन अते रमेश चंदर चोप्रा उना दे सपुत्तर उना दी हत्यावाना चुड़े होए उस उना केसा दी पूरी दी पूरी कहानी उमीद करांगे तो अनू ठीक लगी होएगी लेकिन इस रिपोर बीच डिसकस करांगा ते ओ होएगी और लोग जिनना ने की रमेश चंदर चोप्रा नो गोलियां मारी है यह उना दी हत्या कित्ती सी बात दे विच जलंदर दी ही अदालत तो दो साल बात 1986 दे विच उना नो किस तरीक के नाल एक बहुती डेरिंग एसकेप देते है छुड प्लानिंग देनल कित्ती हुई गलवात या वारदात सी जिस नो कि मैं इस रिपोर्ट दे अगले हिससे दे विच याने की अगली रिपोर्ट दे विच तो देनल डिसकस करांगा बहुत बात आनवाद रिदेश लखे अनप्लाग वेखन ले हिट लिस दी इस सीरीज नो कि चंगा रेस्पांस देनले